हलो गैस वेल्कम बेचो तो है टो है इंस्टाग्राम रील में कुछ इस तरीके से ट्राञ्जाक्शन वीडियो बहुत वायरल हो document घ्डार दियु करते हैं तो अपका रिल Bye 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 נ। गर यॉक्ष तरीके से त्रांजाक्शन अपने वीडियो पर अपलीकρεं कर आप इस चैनल पर पहली बार आए तो इस चैनल को सब्सक्राइब करो और साथी साथ बेल आइकन को भी जरूर दबा देना और मेरे को इंस्टाग्राम में भी फॉलो कर लेना लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा तो गैज इस तरीके का ट्रांजक्शन वीडियो को एडिट करने के लिए आपको सिंपल सा क्याप का टैप जरूरत पढ़ने वाला है जो कि आपको Google में easily मिल जाएगा Google में से आपको download कर लेना है Google में से download करने के बाद आपको VPN को connect करना होगा जो कि आपको Play Store में easily मिल जाएगा वहाँ से आपको secure VPN को download कर लेना है और आपको VPN को connect करना होगा VPN connect करने के बाद आपको capca tap open कर लेना है क्लिप का video आड करने के बाद आपको इस तरीके से इंटरफेस दिख जाएगा मैं already मेरे video को 9 क्लिक में add कर लिया हूं 9 विडियो आड होने के बाद आपको एक एक video का time को सेट करना होगा जो कि आपको डिस्प्ले में देख सकते तो कुछ इस तरीके से आपको टाइम फ्रेम सेट करना होगा तो इस तरीके से time set होने के बाद आपको starting point पे आना होगा starting point पे आने के बाद आपको इधर add audio को option मिल जाएगा तो आपको add audio पे click करना होगा add audio पे click करने के बाद आपको मेरा description में audio का song मिल जाएगा तो आँसे आपको download कर लेना है download होने के बाद आपको इधर exciter करके option मिल जाएगा यहाँ पे click करना होगा तो next आपको मेरा description में दिया हुआ वीडियो को download कर लेना है और यहाँ पे आपको उस वीडियो को choose करना होगा और import sound only करके option मिल जाएगा यहाँ पे आपको click करना होगा क्लिक करने के बाद audio add हो जाएगा तो next आपको audio पे क्लिक करना होगा और इधर आपको इस तरीके से scroll करना होगा और इधर आपको bit option मिल जाएगा तो इस bit option पे क्लिक करना होगा और auto generate पे क्लिक करना होगा auto generated पे क्लिक करने के बाद आपको add bits को क्लिक करना होगा और ये automatically हमारा bits add हो जाएगा तो यहां से आपको bit one पे क्लिक करना होगा, bit one पे क्लिक करने के बाद आपको कुछ इस तरीके से scroll करना होगा, जहां भी हमारा video transaction हो रहा है, वहां पे आपको एक bit add करना पड़ेगा चो कि देख सकते हैं यहाँ पर आमारा विडियो ट्रांजक्शन हो रहा है तो यहाँ पर आपको इस लाइन को आपको कुछ इस तरह के से लाना होगा और इदर आपको addbit पर क्लिक करना होगा इसी तरह के से आपको विडियो end होने तक कर लेना है beats add होने के बाद आपको यहां से right click करके back आना होगा back आने के बाद आपको first video पे click करना होगा वीडियो पे click करने के बाद आपको इधर animation option मिल जाएगा तो इस animation पे click करना होगा और कुछ इस तरीके से आपको options मिल जाएंगा तो next आपको यहां से side slide पे click करना होगा side slide पे click करने के बाद आपको कुछ इस तरीके से इसका duration बड़ा लेना है और next आपको यहां पे out option पे आना होगा out option पे आने के बाद आपको same तरीके से slide side पे click करना होगा और इसका animation आपको कुछ इस तरीके से 3 सेकेंड रखना होगा और next आपको यहाँ से right click करके back आना होगा इसी तरीके से आपको पहले अपने 3 वीडियो पे effect को add करना होगा कुछ इस तरीके से 3 वीडियो पे effect add होने के बाद आपको next वीडियो पे आना होगा नेक्स्ट वीडियो पे आने के बाद आपको इस वीडियो को चूज़ कर लेना है और फिर से आपको animation पे आना होगा और इधर next आपको combo option मिल जाएगा तो इस combo option पे आना पड़ेगा combo option पे आने के बाद आपको कुछ इस तरीके से filter दिकाई देंगे तो next आपको यहां से filing option पे click करना होगा और कुछ इस तरीके से आपको animation दिख जाएगा तो इस तरीके से animation add होने के बाद आपको right click करके back आना होगा back आने के बाद आपको next video पे click करना होगा और उसी तरीके से आपको combo option पे आके filing option को ही चूज करना होगा और यहां से रीट क्लिक करके बैक आना होगा बैक आने के बाद आपको इ offshore middle transaction लगाना होगा मिटल्डरांजक्शन लगाने के लिए आपको कुछ इस तरीके से white box पे click करना होगा white box पे click करने के बाद आपको कुछ इस तरह के स्थाinflation मिल जाएंगे तो next आपको camera option पे आ ना होगा camera option पे आने के बाद आपको इधर pull-in option मिल जायेगा तो is pull-in option पर click करका ना होगा और यहां से right click करके back आना होगा लेक आने के बाद आपको इसी तरह के Szablar option को सारे जगा लगा लेना है कुछ इस तरीके से transactions सबी जगा add होने के बाद आपको next इस वीडियो को choose करना होगा इस पर अभी तक animation नहीं लगाए animation लगाने के लिए आपको animation पे click करना होगा और इदर आपको combo option पे आना होगा तो फिर से आपको combo पे आने के बाद आपको कुछ इस तरीके से slide करना होगा और इदर आपको wave application पे click करना होगा और कुछ इस तरीके से आपको filter add हो जाएगा तो यहां से फिर से आपको next video पे click करना होगा तो next video पे click करने के बाद आपको फिर से इस तरीके से scroll करना होगा next आपको इधर wave absorption option मिल जाएगा तो इसको choose कर लेना है और फिर से आपको next video पे आना होगा और next आपको फिर से इस तरीके से wave amplification पे click करना होगा और next video पे फिर से click करना होगा और कुछ इस तरीके से आपको filter को add कर लेना है filter को add करने के बाद आपको यहां से right click करके back आना होगा तो guys हमारा वीडियो completely ready हो चुका है तो आपको एक बार play करके दिखा दूँगा तो guys कुछ इस तरीके से आप इस वीडियो को edit कर सकते हो तो इस तरीके से आप edit करके instagram reel में डालोगे तो आपका वीडियो viral होने का बहुत chances है तो जाके आपने cap cut tap में इस तरीके से वीडियो edit करके आप instagram reel में तुरंत upload कर दीजिए तो I hope guys इस वीडियो आपको पसंद आयोगा पसंद आयोगा तो like करो comment करो इस चैनल को subscribe करके bell icon को भी जरूर दबा देना और मेरे को instagram में भी follow कर लेना link आपको description में मिल जाएगा तो मिलते हैं अगरे इसी तरीके से आवरे के वीडियो पे तब तक के लिए बाई